आजाओ दोस्तों चलते हैं राजस्तान के कुछ गाओं के सफर पर हम एक शादी में जा रहे थे तो सोचा चलो आपको भी थोड़ा दिखा देते हैं राजस्तान के कुछ गाओं अभी हम अपने गाओं से निकले हैं और जैसा कि आप देख रहे हो यह राजस्तान का एक सूखा ग्रस्ट एरिया है यहाँ पे आपको दूर दूर तक दोनों तरफ रोड की यह दोनों तरफ बस खाली और बंजर जमीन दिखाई देगी अब इसके सिवा तो कुछ है नहीं यह दो को लोगबाग है जो गर्मी से बचने के लिए क्या-क्या जतन कर रहे हैं सफेद कमच्छा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा जरूरी है गर्मी की दिनों में और रोड की हालत आप देखी सकते हो थोड़ी टूटी-फूटी है लेकिन हमारे आने जाने के लिए ठीक-ठाक है बस काम चल जाता है आपको पेड़ दिखेंगे तो सारे बबूल के पेड़ दिखेंगे देशी बबूल है कुछ अंग्रेजी बबूल है और आज के दिन में दुरभागी की बात यह है कि टेंपरेचर जो है वो लगबग 43 डिग्री सेल्जिस है ऐसे टेंपरेचर में कहीं आना जाना और कोई शादीवादी अटेंड करना बड़ी तकलिफ वाली बात बन जाती है क्योंकि गर्मी बेर्टहाशा इम्तहान लेती है आपके यह हमारे ग्राम दे होता है और यहां से जब भी हम निकलते हैं तो गाड़ी का होर्न जरूर बजाते हैं क्योंकि हमारा मानना है कि अगर यहां से बिना होर्न बजाकर निकलते हो तो हो सकता है कि भगवान आपसे थोड़ा नाराज हो जाए तो भगवान जी को नाराज नहीं करना है और दोस्तों अभी हम अपने गाउं से निकल कर एक दूसरे गाउं में पहुँच चुके हैं इस गाउं में एक बाउडी है प्राचीन बाउडी जिसका वीडियो हमने बहुत पहरे बना रखा है उसका लिंक मैं आपको दे दूँगा तो आप देख सकते हैं वो वीडियो भी ओ भई यहाँ पे तो बहुत बड़ा खतरनाक वाला एक्सिडेंट होने से बचा है हमारा आज जो ट्रेक्टर वाला है न यह थोड़ा सा यह पागलपंति कर रहा है और इसको अगर देखे तो यह है भी बच्चा सा लग रहा है और इसके पास लाइसेंस भी शायद ही होगा पता नहीं यह गाओं में कुछ भी बतलब गाड़ी वाड़ी लेकर निकल जाते है हम तो भाई बाल बाल बचे है आज कोई नहीं यह बस जिन्दगी है चलती रहती है सफर जारी रहना चाहिए तो अभी हम इस गाओं से गुजर रहे हैं गाओं के बीचों बीच से सड़क निकलती है और बच्पल से हम यह सड़क से आते जाते रहते हैं पहले के जमाने में यहाँ पे यह जो सेलफोन के टावर है वो नहीं हुआ करते थे और अब तो हर गाओं में यह कंपल सरी बन चुके हैं इसके बिना तो जीवन की गल्पना ही नहीं की जासे हुए तो अभी हमारी गाड़ी चल पड़ी है आगे की ओर अभी हम उसी रोड पर चल रहे हैं जो गाओं को गाओं से जोडने वाली रिलिंक रोड है यह माज एकदंबे का मंदिर है और इसके बारे में बहुत सारी कहाणिया में प्रचली थे कि यहां पे देवी ने किसी भावी को दर्शन दिये थे और बहुत सारी कहाणिया इसके बारे में तो भही अभी हम चड़ रहे हैं नेशनल हाइवे 62 पर जो की अंबाला से यानि हर्याना के अंबाला से राजस्तान के पाली शहर को जोड़ता है और यह जो शहर है वो है शहर तो नहीं कह सकते इसको जोटा सा गाओं है इस गाओं का नाम है खेडापा और यहां का रामदाम खेडापा विश्व विक्यात है जिसकी वीडियो भी हमने डाल रखी है अपने इस चैनल पर उसको भी आप देख सकते हूँ और यहां पर आने जाने वालों के रुखने के लिए रमा रेस्टोरेंट यह एक अच्छा स्टॉप है यहां पर आपको हर तरह की खाने पिने की सुधाय मिल सकती है यह एक बस पड़ी है यह काफी लंबे समय से यहीं पर पड़ी है शायद यह किसी एकसिडेंट में या फिर किसी और वजह से यहां पर पुलिस वालों ने चब्द करिया था और उसके बाद से यहीं पर पड़ी है और दोस्तों हमको जाना है वोपालगड वोपालगड जान वो सेड पर रोड बन रही है नई स्टेट अवे बन रही है तो वहाँ पर अभी जो कारी है वो प्रगति पर है तो उतना आसान रहता नहीं है अपना वीकल लेकर जाना तो हम जा रहे हैं एक दूसरे रस्ते से और यह ट्रक वाला बहुत लंबे समय से हमारे आगे चल रहा है लेकिन अब आप इसको फानली और टेक करी लेते हैं राजस्तान रोडवेज की वसेज यहाँ पर काफी चलती रहती है अर दस पंद्रा मिनिट में आपको दिखी जाएगी अब हम एनेच शिक्स से टू को छोड़ देंगे और यहाँ से हम पालडी रणावता होगर अपने गंतव्यों बोपाल गड़ की तरफ बढ़ जाएगे दोस्तों आपने बोपाल गड़ का नाम तो कभी न कभी कहीं न कहीं सुनाई होगा काफी लोग यह समझ लेते हैं कि यह MP में तो नहीं है जैसे ही बोपाल बोलते हैं लेकिन यहाँ पर एक गड़ है यानि दुर्क है किला है जो की राजा बोपाल सिंग जी के नाम पर बनायागा है तो इसलिए इस शहर का नाम भी बोपाल गड़ रखा हुआ है राजस्तान में मुख्य तो यहाँ पर आपको केमपर जो है महिंद्रा की वो देखने को मिल जाती है लोग बाग यहाँ पर जो ग्रामिन है वो केमपर रखना प्रिफर करते हैं क्योंकि उनके आने जाने के साथ लोड़िंग का काम भी हो जाता है तो अभी हम यहाँ से यह दाये मुड जाएंगे और यह जो रोड है वो सीधे वापस NH-62 पर चड़ती है जो वाया क्यों सरो के जाती है और जो सीधी रोड जाती वो मेटतार रोड तक जाती है तो अभी हम अपने गंतवी के और नज़िक चले जा रहे है यह पीपार से टी और व्पाल suficiente मुखी हाईवे है स्टेट हाईवे कहते है इसको और यह स्टेट हाईवे 86C है जो कि उसर से लेकर बिलाड़ा के भावी तक जाती है और यह अभी अभी नहीं नहीं वनी है तो यहाँ पर आपका ड्राइविंग एक्सपिरियस जो है वो बड़ा स्मूध हो जाता है जैसा कि यह वीडियो शुरू होने से पहले ही मैंने बताया कि राजस्तान जो है यह जो इलाका है वो सुखा गरस्त है और आज का जो टेमपरेचर वो तैयाली सेटिगर तक है लेकिन आज से कुछ 10-15 साल पहले यह जो जगा है यह जो जमीने हैं खेती है वो गुलचार हुआ करती थी सब तरफ हर्याली धर्याली थी लेकिन समय की धरा के साथ जो जमीन का पानी है जो ट्यूबेल का पानी का इस तरह वो बहुत ही नीचे गिर गया है और यहां के जो भी कास्तकार जो भी क्रशक थे वो जैसल मेर जिल्ले की तरफ निकल गया है खेती बाड़ी के लिए पिती वहां पर अभी जो भूजर इस तरह वो काफी अच्छा है और खेती करनी के लिए वहां पर परियापत मातरा में पानी मिल जाता है यह हमने सुरपूरा गाओं क्रोस किया है और अभी हमारा जो आने वाला अगला स्टॉप है वो बोपालगड शहर होने वाला है बोपालगड के साथ बहुत सारी यादे जुड़ी हुए मेरी बच्पन से ही लेकर और जैसे कि मैं बताएं कि हम शादी में जा रहे है तो शादियों वाला माहूल है आज अक्षे तृत्या है तस मई का दिन है तो जगए जगए पर साधी चल रही है तो हम जा रहे हैं तो रस्ते में डीजे वाले मिल गए वाई सब और अपने गाने बजा रहे हैं डालसवास चल रहे हैं और यह जो अंदर है यह बूरिया बाबा के नाम से जाना जाता है और यह बूपालगड लोकल के लोग इनको मानते हैं यहाँ पे इनकी पूजा अर्चना की जाती है अभी हम आकिरकार बूपालगड शहर तक पहुँचने वाले हैं यह देख लीजिए नमस्ते बूपालगड बूपालगड अभी कुछी सालों पहले मतलब शायद दो से तीन साल हुए होंगे ग्राम पंचाई थी अब नगरपालगड का बन शुकी है तो यहाँ पर शहरी सुगता हैं काफी मातरा में बढ़ गई है साफ साफाई खुलेकर या फिर जो भी विग्यापन के होडिंग है वो सब बूपालगड में भी अब दिखने लगे है और यह अच्छा भी है नगरपालगड का बनने से यहाँ के लोगों का जीवन अस्तर है वो काफी कुछ बदल गया है जब मैं यहाँ पर रहता था पहले तो यह तो बिल्कुल गाउं हुआ करता था अभी जैसे लगता है कि कोई शहर में इंट्री कर रहे है यह जो दिख रहा है आपको यह है बूपालगड का किला और इसके वारे में कई बहुत सारी कहानिया प्रचली थे हैं कहता है कि यह हुंटेट हैं यहाँ पर यह बंदी रहता है लोग बाग इसके अंदर जाते नहीं है मैंने तो आज से लगबग 20 साल हो गए किसी को यहाँ इसके अंदर या आसपास उपर तक जाते विए देखा नहीं है और यह आगया है तैसील वाला रोड यहाँ पर जितने भी सरकारी कारिया ले हैं चाहे वो तैसील हो हॉस्पिटल हो या पुलिस थाना हो या कॉपरेटिव बैंक्स हो वो सुब इसी जगह पर हैं पिछली चार-पांच सालों में बहुत बदल चुका है बोपाल गड़ और जगह जगह होर्डिंग्स पील लग चुके हैं जो एडवर्टेर्जिंग के लिए होते हैं यह आप देख सकते हैं उसमें तो दोस्तो हमारी जो यात्रा है वो नहरु चोक तक आकर यहीं पर अब समाप्त होती हैं तो दोस्तो आज का यह वीडियो यहीं तक अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वो सकता है कि इससे भी बड़ीया बड़ीया कंटेंट आपके लिए मैं लेकर आओं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है और इस वीडियो को लाइक करे भी न जाओगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा लाइक तो करी दीजिए झाल